नमस्कार, स्वागत है आपका the news पर। मैं हूं आपके साथ Sherin. Bulldozer, J C B, bullet proof जो पोकलेन जैसी भारी मशीनों को लेकर दिल्ली कूच करने वाले किसानों का प्लान पर आज Haryana Police ने फेर दिया पानी। जी हां, जिस तरीके से लगातार नारेबाजी और चैलेंज किया जा रहा था कि इक्कीस फरवरी को दिल्ली कूच करेंगे और हमें कोई रोक नहीं सकता है, तो जिस तरीके से एक भारी तैयारियों के साथ जिस तरीके से प्रदर्शनकारी देश की राजधानी दिल्ली को घेरने का प्रयास कर रहे थे और कूच करने की बात कर रहे थे, जिस पर एक तरफ पंजाब haryana high court ने जो है वो पानी फेर दिया, तो वहीं दूसरी तरफ Haryana Police ने जो है वो प्रदर्शनकारियों को पीछे कर दिया है। यानी कि जो लगातार बात कही जा रही थी कि दिल्ली कूच करेंगे, अब उस पूरे प्लान पर पानी फेर दिया गया है पुलिस के द्वारा। और देखिए, सवाल अब ये भी उठ रहा है कि एक तरफ कहा जाता है कि हम देश के किसान हैं और अपनी मांगों के लिए जो है वो शांतिपूर्वक तरीके से धरना प्रदर्शन करना चाहते हैं, तो वहीं इन लोगों के पास अगर ये दिल्ली कूच करने की बात करते हैं तो देखिए जे सी बी, बुलडोजर और पोकलेन जैसी भारी मशीनों को लेकर आखिरकार क्या कर रहा है देश का किसान। और इसी तरीके की तमाम चीजें हैं, जब इन्हें देखकर इस आंदोलन को लेकर जो है वो शक के दायरे भी खड़े होते हैं और सवाल भी खड़े होते हैं। एक तरफ तो जो प्रदर्शनकारी लगातार ये बात कह रहे थे कि वो दिल्ली आएंगे, तो इस पर जो है वो पानी फिर चुका है, तो वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में डी एम ऑफिस के सामने प्रदर्शन कर रहे rakesh tikait का भी बड़े बयान सामने आए हैं। और सुनिए आखिरकार क्या कह रहे हैं rakesh tikait, जो ये कहते हैं कि हम भी एक किसान नेता हैं।
आज ये पूरे देश भर से में ही रहेगा, काफ़ी जगह, और ये डी एम के यहाँ पे है, ज्ञापन देंगे। और जो हमारे M S P गारंटी कानून का जो सवाल है उस पर बातचीत करेंगे। स्टेट की जो समस्या होगी वो भी अपने ज्ञापन में लोग देंगे, और एक भारत सरकार को, क्योंकि दोनों जगह की समस्या है, तो अब अपना वो लिखेंगे डी एम के माध्यम से, वो हर स्टेट के मुख्यमंत्री को, और भारत सरकार का ज्ञापन राष्ट्रपति को जाएगा। तो ये करीब ग्यारह बारह बजे से शुरू होकर ये दो तीन बजे तक ये प्रोग्राम चलेंगे। तो मुख्य मांग अगर केंद्र सरकार की बात करें तो एक बड़ा इशू है M S P गारंटी कानून, बिजली अमेंडमेंट बिल है, स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट है, और सबसे बड़ा सवाल है कि M S P पे अगर गारंटी नहीं मिलती तो किसान को नुकसान होगा, पूरे देश के किसान को नुकसान होगा।
उस पर कानून बन जाए जो सरकार को खरीद करनी सरकार खरीद कर ले, लेकिन व्यापारी प्लेयर जो आ रहा है, प्राइवेट प्लेयर, वो सस्ते में खरीद ना करे। इसके लिए बड़े आंदोलन देश भर में चल रहे हैं और ये मूवमेंट और आगे बढ़ेगा। देखो, सरकार नहीं मान रही तो फैल ही होगा।
इस तरह की रणनीति।
चंडीगढ़ भी वार्ता हुई तो फैल ही होगा। सरकार अगर नहीं मानेगी तो फैल होगा।
तो क्या यू पी से भी किसान अब दिल्ली कूच करेंगे?
अभी उसका प्लान बनाएंगे। कल एस के एम की मीटिंग दिल्ली, उसमें चंडीगढ़ में है, उसमें तय करेंगे आगे की रणनीति, कैसे इस आंदोलन को आगे और बढ़ाना है। कल एस के एम के सभी लोग उसमें आएंगे।
तो क्या पंजाब के जो किसान हैं उनका समर्थन, मतलब उनका समर्थन होगा?
नहीं नहीं, ये जो भी वे किसान लड़ाई लड़ रहे हैं वो अकेले पंजाब के नहीं है, उनका इशू पूरा देश भर का है।
तो आप चंडीगढ़ में रहेंगे कल?
कल चंडीगढ़ का प्रोग्राम बनाएंगे और उसमें कौन कौन लोग रहेंगे, अभी आज ये मीटिंग हो जाएगी तो कंफर्म हो जाएगा। एस के एम की कल मीटिंग है चंडीगढ़ में एक दिन की, और एस के एम तय करेगा कि हमको आगे कैसे काम करना है, कैसे आंदोलन करने, क्या बड़ा मूवमेंट करना।
तो कोई मतलब बड़ी अहम बैठक होगी वो तो।
हाँ, अहम बैठक रहेगी और ये फिजिकल रूप से बैठक हो रही है, बहुत दिन बाद में ये बैठक हो रही।
एस के एम के साथ पंजाब के किसान उसमें रहेंगे किसान मतलब।
पंजाब की बहुत जत्थेबंदी है, तो एस के एम तो फिजिकल रूप से सभी जत्थेबंदी के लोग उसमें आएंगे, यू पी से भी रहेगी, उसके देश भर से लोग उसमें आएंगे। वहाँ बैठ के एक दिन की मीटिंग होगी और आगे की रणनीति वहाँ पर बनाएंगे।
तो देखिए, बी के यू के प्रवक्ता rakesh tikait की आपने बात सुनी कि किस तरीके से rakesh tikait कह रहे हैं कि आज हम डी एम के ऑफिस पर जो है वो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और कल जो है वो कल यानी कि बी के यू भारतीय किसान संगठन की जब बैठक होगी तो आगे की रणनीति जो है वो उसमें तय की जाएगी और हम अपनी मांगों को मनवा कर रहेंगे और हमारी जो मांगे हैं वो जायज हैं। इस तरीके की बात जो है वो बी के यू के प्रवक्ता rakesh tikait कहते हुए नजर आ रहे हैं। पर देखिए, एक तरफ लगातार ये बात कही जा रही है कि केंद्र सरकार हमसे जो है वो बात करे, तो वहीं दूसरी तरफ केंद्र सरकार के साथ चौथे दौरे की बातचीत में जो है वो भी नतीजा नहीं निकला है। और आपके लिए बता दें कि केंद्र सरकार ने हर तरीके से प्रयास किया है, कई सुझाव जो हैं वो इन तमाम लोगों को दिए गए हैं, पर इनका यही कहना है कि एम एस पी की गारंटी से कुछ भी कम नहीं चलेगा। और दिल्ली कूच करने का आह्वान जो किया गया था उससे पूरी तरीके से जो है वो फेल कर दिया गया है। एक तरफ Haryana Police की तरफ से बड़े एक्शन लेते हुए प्रदर्शनकारियों को पीछे कर दिया गया है। फिर एक बार और आपके लिए बता दें कि जब से एक बात कही गई थी कि ये तमाम लोग जो हैं वो दिल्ली कूच करेंगे, तब से delhi police जो है वो भी हाई मोड पर थी और इसे लेकर सुरक्षा के से जुड़े वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक भी की गई थी। तमाम सुरक्षा के बीच जो है वो तैयारियां की गई थी। हरियाणा पंजाब को जोड़ने वाले Shambhu border के पर जो है वो सुरक्षा के इंतजाम भी कड़े कर दिए गए थे। delhi police ने जो है वहां का जायजा भी लिया, जिसका मकसद सिर्फ यही था कि Haryana Police की रणनीति को समझना था, ताकि delhi police की ओर से भी सीमावर्ती इलाकों में की गई तैयारियों के बीच जो है वो कुछ इसी तरीके से जो है वो सुरक्षा की जा सके। और देखिए, अब सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए इन तमाम प्रदर्शनकारियों को अब दिल्ली आने से फिर एक बार रोक दिया गया है, क्योंकि देखिए एक तरफ विपक्ष लगातार इस बात पर राजनीति कर रहा है कि किसानों के रास्ते में जो है वो बैरिकेड लगा दिए गए हैं, कंटेनर खड़े कर दिए गए हैं या कीले ठोक दिए गए हैं, पर सरकार और प्रशासन इस बार इसीलिए सख्त है क्योंकि जब दो हज़ार बाईस में जो है वो छूट दे दी गई थी कि चलिए अगर आप कूच करना चाहते हैं दिल्ली तो आपको जो है वो मंजूरी दे दी गई है, और उस समय के हालात जो हैं वो आज भी देश नहीं भूला है कि किस तरीके से ट्रैक्टर लेकर जो है वो दिल्ली में किस कदर जो है वो हुड़दंग मचाया गया था और किस तरीके से रैलियां निकाली गई थी ट्रैक्टर लेकर। तो वहीं दूसरी तरफ लाल किले की प्राचीर पर चढ़कर जो है वो भारतीय ध्वज को नीचे गिराकर वहां khalistani झंडा लहरा दिया गया था। और इन्हीं तमाम चीजों को एज अ एग्जाम्पल देखते हुए अब पुलिस और प्रशासन जो है वो बिल्कुल भी ढिलाई नहीं बरत रहा है और इसीलिए हर बार जो प्रदर्शनकारी लगातार कभी देखिए कभी पोकलेन जैसी मशीनें लेकर आ रहे हैं, कभी जे सी बी लेकर आ रहे हैं, कभी सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहे हैं। और इन्हीं तमाम चीजों को देखते हुए आज फिर एक बार इनके मंसूबों पर पानी फेर दिया है हरियाणा की पुलिस ने। अगर हम पुलिस की भी बात करें तो पुलिस से पहले देखिए जो पंजाब और हरियाणा की हाई कोर्ट है वो पहले ही जो है वो सख्त निर्देश दे चुकी है और वहां से भी आपत्ति जताई गई थी। जी हाँ, पंजाब हाई पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने किसानों के प्रदर्शन के तरीके पर आपत्ति जताते हुए कहा था कि मोटर वाहन अधिनियम के तहत रोजमर्ग राजमार्ग पर ट्रैक्टर और ट्रैलियों का उपयोग नहीं किया जा सकता। और आज सिर्फ हाई कोर्ट ही नहीं बल्कि जनता भी इस आंदोलन को लेकर सवाल उठा रही है कि एक तरफ अपनी मांगों को मनवाने के लिए किस तरीके से जो है वो पंजाब और हरियाणा के लोगों का जीवन जो है वो तहस नहस हो गया है, क्योंकि जो बॉर्डर है, जो आने जाने का रास्ता है, वहां किस तरीके से जो है वो प्रदर्शनकारी बैठे हुए हैं, जिसकी वजह से प्रशासन की प्रशासन ने जो है वो रोड ही ब्लॉक कर दिया है। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।